आपको बताएँ कि आज से विधानसभा का शीतकालीन सत्र शुरू हो रहा है और ये सत्र 22 दिसंबर तक चलेगा। बताएँ आपको कि इस सत्र में पाँच कार्य दिवस हैं। कल सदन में पेश होगा दूसरा अनुपूरक बजट। और हमारे साथ जुड़ रहे हैं सहयोगी राकेश, उनका रुख कर लेते हैं। राकेश, देखिए अब आज से शीतकालीन सत्र की शुरुआत हो रही है और तैयारियाँ दोनों तरफ से हैं। विपक्ष ने जहाँ सरकार को घेरने की रणनीति बना रखी है, वहीं सत्ता पक्ष भी पूरी तरह से तैयार है विपक्ष के हर सवाल का जवाब देने के लिए।
बिल्कुल, देखिए अपने अपने तरीके से रणनीति तैयार कर ली गई है, चाहे विपक्ष के तरफ से बात करें या सत्ता पक्ष की बात करें।
जी।
और आप ये ज़रूर कह सकती हैं आरती कि ये शीत सत्र है, लेकिन सियासी गर्माहट आपको विधानसभा के अंदर भी और बाहर भी आपको महसूस होगा। और कई मुद्दे हैं जिस पर विपक्ष जो है वो सरकार को घेर सकता है। मसलन नियुक्ति वर्ष सरकार ने घोषित किया है तो वो एक बड़ा मसला है, उस पर भी राज्य सरकार को घेरने की तैयारी है विपक्ष की। और सबसे बड़ा जो इशू है आज के डेट में, जो लगातार आप देख रही होंगे कि जेपीएससी को लेकर रोज नए विवाद उठ रहे हैं, रोज नए चीज़ें जेपीएससी को लेकर निकल रही है, तो उसको लेकर भी गर्माहट जो है वो महसूस की जा सकती है Jharkhand विधानसभा में। और आज इसकी शुरुआत आपको देखने को मिलेगी। आपने देखा होगा कि कल इसी मसले को लेकर बीजेपी का एक डेलीगेशन जो है वह महामहिम राज्यपाल से भी मुलाकात किया और परीक्षा रद्द करने की बात हो रही है, सीबीआई से जांच कराने की बात हो रही है, जो जेपीएससी के चेयरमैन हैं उनको बर्खास्त करने की बात हो रही है। तो जेपीएससी का एक बड़ा मुद्दा है जिस पर सरकार को घेरने की विपक्ष ने रणनीति बना ली है। और जब विपक्ष की कल बैठक हो रही थी बीजेपी की, तो उसमें भी इस मुद्दे को लेकर तमाम जो विधायक हैं बीजेपी के, उनकी तरफ से ये कहा गया कि सदन में सरकार को इस मसले पर जवाब देना होगा।
जी।
हल्का हालांकि सरकार ने अब तक इस मसले पर चुप्पी साध रखी है, लेकिन हाउस में जब विपक्ष का हमला होगा इसको लेकर, तो सत्ता पक्ष की क्या रणनीति होगी, सत्ता पक्ष का क्या जवाब होगा, ये देखना होगा। तो ऐसे कई मुद्दे हैं, कुछ पुराने कुछ नए आप कह सकते हैं, जिसको लेकर सदन की गर्माहट महसूस की जा सकती है। और जो पिछली बार जो आपने देखा था कि जो विधानसभा का जो सत्र था वो पूरी तरीके से नमाज कक्ष के मसले पर विवाद में रहा और सत्र सुचारू रूप से नहीं चल पाया। तो इस बार भी वो जो पुराना मसला है, आप कह सकते हैं जो पुराना जिन है, वो एक बार फिर निकलेगा, क्योंकि जो कमेटी बनाई गई थी इसको लेकर, वो कमेटी फिलहाल अपनी रिपोर्ट विधानसभा स्पीकर को नहीं सौंपा है कमेटी ने अपनी रिपोर्ट, और सिर्फ पश्चिम बंगाल से ही ये बातें सामने निकल कर आई है कि वहाँ के विधानसभा में अलग से नमाज कक्ष का आवंटन किया गया, लेकिन बाकी जगहों को लेकर कोई रिपोर्ट अभी तक नहीं आई है। तो वो भी एक बड़ा मुद्दा है, उस पर भी विपक्ष जो है पिछली बार भी हमलावर था और इस बार भी ये देखना होगा, क्योंकि आज पहला दिन है, आज शुरुआत है, तो विपक्ष का तेवर क्या होता है, विपक्ष किस तरीके से विधानसभा के इस सत्र को लेकर चलना चाहता है, तो आज एक आपको देखने को मिलेगा, उसकी शुरुआत आपको देखने को मिलेगी।
जी।
अभी विपक्ष के जो विधायक हैं वो नहीं पहुंचे हैं, हालांकि सत्ता पक्ष के कुछ लोग जरूर पहुंचे हैं।
जी जी जी।
तो देखना होगा कि विपक्ष का तेवर क्या है, विपक्ष किस तरीके से इस सत्र को लेकर आगे बढ़ना चाहता है। आरती।
चलिए नजर आप बनाए रखिए राकेश, जैसे ही कुछ हलचल होती है, क्योंकि अब थोड़ी देर बाद ही सदन की कार्यवाही शुरू होगी तो हम वो भी तस्वीरें दिखाएंगे। फिलहाल शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और हमारे साथ बने रहने के लिए। तो देखिए, शीतकालीन सत्र की शुरुआत हो रही है आज से और इस बार पांच दिनों का ये सत्र है, कार्य दिवस पांच होंगे इसमें और दोनों तरफ से तैयारियां कर ली गई हैं, चाहे सत्ता पक्ष हो या विपक्ष हो। बहुत सारे मुद्दों पर सरकार को घेरने की रणनीति विपक्ष ने बनाई है तो सत्ता पक्ष भी विपक्ष के हर सवालों का जवाब देने को तैयार है। लेकिन ये जनता की अगर हम बात करें तो पब्लिक को ये उम्मीद है, जनता ये चाहती है कि सदन में जो लोगों से जुड़े मुद्दे हैं, उन, उनके हितों के जो मुद्दे हैं उन्हें उठाई जाए, उन पर चर्चा हो और एक सार्थक रूप से इसका परिणाम निकले। इन पांच जो कार्य दिवस हैं वहां पर उन मुद्दों पर चर्चा हो जिनसे जनता का सरोकार है, जिनसे जनता के हित जुड़े हुए हैं।
Like and share videos, subscribe करें हमारा चैनल और प्रेस करें bell icon. News 11 Bharat, सच है तो दिखेगा।